Hello guys, welcome to Indo-Nepal Kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं मसाला चिकन। ये मेथी चिकन है। तो इसके लिए मैंने लिया है डेढ़ किलो चिकन। मेरे वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना दोस्तों। तो इस तरह से हमने एक किलो प्याज लिया है। प्याज को इस तरह लंबे लंबे काटेंगे। तो पाँच टमाटर लिया है, इसको भी ऐसे काटेंगे। एक कढ़ाई में दो कड़छी मस्टर्ड ऑयल डाला है, खुला डाल डालता है इसमें। तो इस तरह से अब प्याज डाल देंगे। प्याज डाल के एक दो बारी हमने हिला लिया। एक चम्मच लहसुन के पेस्ट, एक चम्मच अदरक के पेस्ट, डेढ़ चम्मच नमक, लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, तो हल्दी पाउडर एक चम्मच, गरम मसाला पाउडर एक चम्मच ये डाल दिया है। अब हम इसमें टमाटर डालेंगे। तो टमाटर डाल के भून लिया। अब कसूरी मेथी डालेंगे एक मुट्ठी। तो इस तरह डाल के हिलाए। फिफ्टी परसेंट मसाला पक गया है। अब इसमें हम सारे चिकन डाल देंगे। चिकन डाल के अच्छी तरह हिला दिया। अब एक तवा में यहाँ पे हम कसूरी मेथी रोस्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो तीन मुट्ठी जितनी लिया हुआ है। तो इस तरह से जो पैकेट में होता है ना दोस्तों, आधा पैकेट मैंने कसूरी मेथी लिया है। तो इस तरह से बीच बीच में जितनी बारी मैं हिलाऊंगी ना, थोड़ी थोड़ी मेथी डालूँगी। तो ये हम हाई फ्लेम पे खुले में बनाएंगे क्योंकि हमें ढकना नहीं है। और एक चम्मच मैं इसमें गरम मसाला डाल रही हूँ। तो इस तरह से हम इसको भूनते रहेंगे। तो बीच बीच में हम कसूरी मेथी भी डालेंगे जो हमने भुना था। तो देखिए दोस्तों, मैंने काला नहीं किया है, हल्का रोस्ट किया है। तो इस तरह से हमें करना है। तो इस तरह मैं भूनूंगी। तो इस तरह खुला में जब जब तक भूनेंगे तो इस तरह से अभी देखिए पानी कितना सूख गया है। इस तरह से हमें भून भून के पानी सुखाना है। तो अच्छी तरह से भुनेंगे। अब देखिए कढ़ाई में नीचे कहीं भी नहीं लगा है। तो इस तरह से हमें भूनना है कि पानी सुखाना है। अब ये घर के ताज़ी मलाई दो टेबल स्पून डालेंगे इसमें। ये डालने से बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो इस तरह से डालने के बाद में इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो जितनी अच्छी तरह से मसाला में मिलेगा उतने ही खाने में अच्छा लगेगा। तो इस तरह से अभी मैं आराम आराम से इसको मिक्स कर रही हूँ। तो साइड में भी जितना मसाला फालतू लगा होएगा उसको निकालेंगे। तो कितनी आसानी से बन के हमारे चिकन, मेथी चिकन तैयार हो गया है। उम्मीद करती हूँ आप सभी को पसंद आएगी। दोस्तों फैमिली के साथ शेयर कमेंट ज़रूर करना।